गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल जो हमने चैप्टर पढ़ा था हिंदी ग्रामर का पाठ एक, भाषा, लिपि, बोली और व्याकरण, आज हम उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक है, भाषा किसे कहते हैं? उत्तर है, अपने भावों तथा विचारों के आदान प्रदान करने का साधन भाषा कहलाती है। यानी कि मनुष्य अपने भाव तथा विचार एक दूसरे तक पहुंचाते हैं, जिस साधन के द्वारा पहुंचाते हैं वही साधन भाषा कहलाती है। क्वेश्चन नंबर दो है, भाषा के मुख्य रूप कौन कौन से हैं? तो भाषा के मुख्य रूप दो हैं, एक मौखिक भाषा और दूसरा लिखित भाषा। क्वेश्चन नंबर थ्री, भाषा के रूपों में अंतर स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर है, बोलकर मन के भावों तथा विचारों को प्रकट करना भाषा का मौखिक रूप है। यानी कि जब हम अपने भावों को बोलकर दूसरों को समझाते हैं और दूसरों के भावों को सुनकर समझते हैं तो वो क्या हो गया? मौखिक भाषा। जबकि लिखकर मन के भावों को विचार भावों तथा विचारों को प्रकट करना भाषा का लिखित रूप है। जैसे कि पत्र लिखना, ईमेल करना, ये क्या हो गया? लिखित रूप भाषा का, जिसमें हम लिखकर अपने भावों को दूसरों तक पहुंचाते हैं। प्रश्न चार है, लिपि किसे कहते हैं? मौखिक ध्वनियों को लिखित रूप में प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों को लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। यानी कि इसका सीधा सा आंसर, यानी कि भाषा को लिख, भाषा के लिखने के ढंग को हम, भाषा के लिखने के ढंग को हम लिपि कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, व्याकरण का अध्ययन करना क्यों आवश्यक है? व्याकरण का अध्ययन करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि व्याकरण ही वह शास्त्र है जिसके द्वारा किसी भाषा किसी भाषा को शुद्ध बोलने, पढ़ने और लिखने के नियमों का ज्ञान होता है। यानी कि व्याकरण के द्वारा ही हमें शुद्ध वाक्य बोलना आता है, उसको पढ़ना आता है और उसको लिखना आता है। अगर हमें व्याकरण का ज्ञान नहीं होगा तो ना हम वाक्य को शुद्ध बोल सकते हैं, ना पढ़ सकते हैं और ना लिख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन थे पाठ एक के। इन्हें आप अपनी नोटबुक में करना और मुझे सेंड करना।